जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का Nokari Khabar डॉट कॉम के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडिया पोस्ट ऑफिस की तरफ से आ चुकी साल 2023 के लिए नई भर्तियों के बारे में, जहां पे आप सभी के लिए पोस्टमैन, एमटीएस और मेल गार्ड के अंठानवे हज़ार तिरासी पदों पर भर्तियों के दो अलग-अलग नए नोटिफिकेशन जारी कर दिए गए हैं। दोस्तों, अगर आप लोग इंडिया पोस्ट ऑफिस के अंदर आ चुकी अंठानवे हज़ार तिरासी पदों पर आवेदन करके एग्ज़ाम के बेस पे सिलेक्शन पाना चाहते हैं तो आप सभी के लिए बहुत ही बड़ा मौका आ चुका है। यहाँ पे केवल और केवल कक्षा दसवीं और बारहवीं pass candidate postman, mail guard और एमटीएस के लिए आवेदन करके सरकारी नौकरी पा सकते हैं। यहाँ पे आपका एग्ज़ाम के बाद मेरिट बनेगी, लेकिन आपका कोई भी परसेंटेज के बेस पे मेरिट नहीं बनेगी, जैसा कि जीडीएस यानी ग्रामीण डाक सेवक के लिए हो रहा है। अगर अभी तक आप लोगों ने जीडीएस के लिए आवेदन नहीं किया है तो 16 फरवरी आवेदन करने की आखिरी डेट है। आप लोग आवेदन जरूर से कर दें और इस नई भर्ती के लिए भी आपको आवेदन करना चाहिए अगर आपको साल 2023 के अंदर सरकारी नौकरी चाहिए। चूँकि अगले कुछ सालों में चुनाव देखने को मिलेंगे, इसीलिए यहाँ पे आप सभी के लिए भर भर के 2023 के अंदर भर्तियाँ आने वाली हैं, जिनके लिए आप लोग आवेदन करके अपनी सरकारी नौकरी पाने का सपना पूरा कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा वैकेंसीज़ हैं और कैटेगरी वाइज वैकेंसीज़ की बात करेंगे, दोनों नोटिफिकेशन को ओपन करेंगे। अगर आप लोग दसवीं पास हैं और अभी तक आप लोगों के पास किसी भी तरह की प्राइवेट या सरकारी नौकरी नहीं है तो आप लोग इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और आगे आने वाली सरकारी नौकरी की जानकारी को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर से ऑन करिएगा। नए नोटिफिकेशन के अंदर इंपॉर्टेंट डेट्स क्या रहने वाली इसके बारे में बात करेंगे। जैसे ही आपकी जीडीएस की वैकेंसी ओवर होती है, आपको अंठानवे हज़ार तिरासी पदों पर भर्तियां देखने को मिलेंगी। इसका प्रूफ भी आपको आगे इस वीडियो में मिलेगा। तो चलिए सबसे पहले हम लोग एमटीएस का नोटिफिकेशन ओपन करते हैं, उसके बाद आपको पोस्टमैन और मेल गार्ड का नोटिफिकेशन भी दिखाते हैं। कैसे आवेदन करना है, कहां से नोटिफिकेशन डाउनलोड करेंगे, इसके बारे में भी आपको आगे इस वीडियो में जानकारी मिलेगी। तो दोस्तों, पहला नोटिफिकेशन ओपन हो चुका है जो कि एमटीएस के लिए है। देख सकते हैं government of India, ministry of communication, department of post, और यहाँ पे आपको नोटिस देखने को मिलेगा एमटीएस यानी मल्टीटास्किंग स्टाफ recruitment के लिए। जब आप लोग यहाँ से स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो आपको यहाँ दूसरे नंबर पेज से सारी जानकारी देखने को मिलेंगी। डेट यहाँ पे 2022 आखिरी की है, लेकिन यहाँ पे आपको अनाउंसमेंट का नोटिफिकेशन का डेट नहीं बताया गया। Government of India, ministry of communication, department of post, और यहाँ पे 2000 जो है तो यहाँ पे देख सकते हैं तेईस के लिए एमटीएस यानी मल्टीटास्किंग स्टाफ की भर्तियों के बारे में जानकारी दी गई है। रूल बुक 2022 के अंदर ही जारी कर दी गई थी और वैकेंसीज 2023 के अंदर में आनी है। सबसे पहले उम्मीद लगाई जा रही थी कि अंठानवे हज़ार तिरासी पदों पर भर्तियों के नोटिफिकेशन जारी किए जाएंगे, लेकिन पहले आपको चालीस हज़ार GDS भर्तियों के नोटिफिकेशन देखने को मिल गए। आप लोग यहाँ पे शेड्यूल के अंदर देख सकते हैं पोस्ट नेम, नंबर और पोस्ट क्लासिफिकेशन और पे लेवल यानी वेतन, और यहाँ पे आपको जो है तो सिलेक्शन पोस्ट और नॉन सिलेक्शन पोस्ट देखने को मिलेंगी। एमटीएस यानी मल्टीटास्किंग स्टाफ की वैकेंसी है, सैंतीस हज़ार पाँच सौ उनतालीस नंबर और पोस्टें आपको देखने को मिलेंगे इस बार की भर्तियों के अंदर, जहां पे केवल और केवल एमटीएस वाले आवेदन करेंगे। यहां पे देख सकते हैं ग्रुप सी की वैकेंसी है और लेवल एक के अंतर्गत यहां पे आपको वेतन दिया जाएगा। अठारह से लेकर पच्चीस साल तक के कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन करेंगे और एजुकेशन क्वालिफिकेशन केवल और केवल कक्षा दसवीं पास यहाँ पे मांगा गया है, यानी 10th पास वाले कैंडिडेट जो दसवीं पास हैं वो एमटीएस के लिए आवेदन कर सकते हैं। सेकंड नंबर पॉइंट पे कहा गया है कि no education qualification is required for direct recruitment of Gramin Dak Sevak and casual labourers. यहाँ पे लेबरर यानी कि यहाँ पे कोई भी एजुकेशन क्वालिफिकेशन एक्स्ट्रा जो है तो नहीं मांगा गया, केवल और केवल कक्षा दसवीं पास वाले कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन करेंगे। बाकी इसके बारे में यहाँ पे इस पोस्ट के बारे में कंप्लीट जानकारी यहाँ पे दी गई है, आप लोग इसको देख सकते हैं। नोटिफिकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं पोस्टमैन और साथ में मेल गार्ड के बारे में। तो दोस्तों ये रहा दूसरा notification, government of India, ministry of communication, department of post, और यहाँ पे आपको पोस्टमैन और मेल गार्ड की नई भर्तियों के बारे में जानकारी दी गई है। बेसिकली यहाँ पे ये बताया गया था कि कितनी नंबर ऑफ वैकेंसी आपको डिपार्टमेंट के अंदर खाली देखने को मिलेंगी और इनके अंदर दो हज़ार तेईस के अंदर आपको भर्तियों के ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखने को मिलेंगे, जिनके लिए आवेदन करके आप लोग जॉब पा सकते हैं। जब आप लोग यहाँ से नीचे आएंगे तो आपका नया नोटिफिकेशन स्टार्ट होगा। सबसे पहले आपको पोस्ट, यहाँ पे पोस्टमैन के बारे में जानकारी दी गई है। देखिए यहाँ पे आपको schedule, post name, number of post, classification, pay level और यहाँ पे सिलेक्शन पोस्ट और नॉन सिलेक्शन पोस्ट के बारे में जानकारी है। आपको बता दें पहला नंबर आपको पोस्टमैन की यहाँ पे वैकेंसी मिलेगी, जहाँ पे आपको लगभग उनसठ हज़ार प्लस यानी उनसठ हज़ार निन्यानवे पोस्टें देखने को मिलेंगी और ग्रुप सी के अंदर ही वैकेंसी है और पे लेवल तीन में आपको इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ रुपये तक का अच्छा वेतन भी देखने को मिलेगा। पोस्ट ऑफिस की वैकेंसीज के लिए ये वेतन काफ़ी अच्छा है। अगर आप लोग आवेदन करके सिलेक्शन पाते हैं तो एक बढ़िया गवर्नमेंट की तरह ही आपको कंप्लीट बेनिफिट देखने को मिलेगा। जब आप लोग यहाँ से नीचे आते हैं तो आपको आपके एजुकेशन और एज के बारे में जानकारी दी गई है। उम्र अठारह से सत्ताईस साल और पाँच साल की छूट प्लस यहाँ पे अट्ठाईस प्लस पाँच करेंगे सत्ताईस प्लस पाँच तो आपका टोटल बत्तीस साल यानी अठारह से बत्तीस साल की एज वाले कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन करेंगे।
साथ में देख सकते हैं twelfth standard pass from a recognise board यानी कक्षा बारहवीं पास कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। साथ में एक चीज़ और है कि tenth standard pass from a recognise board for the person who are working as ग्रामीण डाक सेवक, जिनका भी चयन जीडीएस यानी ग्रामीण डाक सेवक के पदों पर ऑलरेडी हो चुका है, अगर वो आवेदन कर रहे हैं तो वो दसवीं पास हैं तो एलिजिबल हैं आवेदन करने के लिए। और साथ में यहाँ पे आपको knowledge of working on computer यानी कि कंप्यूटर में काम करने का नॉलेज आपको होना चाहिए। तो कुल मिला के आप लोगों ने देखा कि यहाँ पे बारहवीं पास कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं और दसवीं पास वाले कैंडिडेट एलिजिबल हैं अगर वो लोग जीडीएस की पदों पर ऑलरेडी सेलेक्टेड हैं। साथ में यहाँ पे नॉलेज ऑफ वर्किंग यानी कंप्यूटर का नॉलेज आपको होना चाहिए। जैसे अभी जीडीएस की जो वैकेंसी आई अगर उसके अंदर आपका चयन होता है और ये वैकेंसी बाद में आने वाली है उसके बाद, तो आप लोग इसके लिए जब आवेदन करेंगे तो आप लोग डायरेक्ट आवेदन कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाली। इसमें आपको बेनिफिट भी मिलेगा और साथ में अदर पोस्ट में भी आप जो है तो डिपार्टमेंटल जो वैकेंसी रिजर्व रहेंगी उनके अंदर आपका चयन भी आसानी से हो जाएगा। जब आप लोग और नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे लोकल लैंग्वेज के बारे में बताया गया है कि आपको नॉलेज होना चाहिए जहाँ से भी आप लोग आवेदन कर रहे हैं और लोकल लैंग्वेज कहाँ की क्या है ये भी यहाँ पे आपको बताया गया है। जस्ट नीचे आएंगे सेकंड नंबर आपको एक और वैकेंसी मिलेगी जो कि है मेल गार्ड की। देख सकते हैं मेल गार्ड की जो वैकेंसी है इसके अंदर आपको एक हज़ार चार सौ पैंतालीस पोस्टें मिलेंगी। ग्रुप सी की इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ रुपये का आपको वेतन दिया जाएगा। और यहाँ पे नॉन सिलेक्शन जो पोस्टें हैं अठारह से सत्ताईस साल की एज है, छूट के साथ बत्तीस साल और सेम एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पे भी है बारहवीं पास। और जो जीडीएस की पदों पर सिलेक्शन पा चुके हैं दसवीं पास वाले वो लोग आवेदन कर सकते हैं केवल दसवीं पास से। और यहाँ पे आपको कंप्यूटर का नॉलेज और लोकल लैंग्वेज का नॉलेज होना चाहिए। जब आप लोग यहाँ से नीचे आएंगे तो आप लोगों को और भी काफ़ी सारी जानकारी देखने को मिलेंगी। चलिए हम बात करते हैं कि आप लोग कब से आवेदन कर पाएंगे और आपको नोटिफिकेशन डाउनलोड करने का लिंक कहाँ पे मिलने वाला है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं डाक विभाग की तरफ से आ चुकी भर्ती दो हज़ार तेईस के बारे में, जहां पे आपको अंठानवे हज़ार तिरासी पदों पर भर्तियों के नोटिफिकेशन देखने को मिलेंगे। इन भर्तियों के लिए महिला पुरुष दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं, जहां पे आपको पोस्टमैन, एमटीएस और मेल गार्ड की वैकेंसियां देखने को मिलेंगी। अठारह से बत्तीस साल तक के कैंडिडेट आवेदन करेंगे और यहां पे आपको एग्जाम के साथ मेरिट के आधार पर सिलेक्शन पाना होगा। आपको पता होगा कि जीडीएस की चालीस हज़ार आठ सौ नवासी पदों पर भर्तियों के लिए आवेदन शुरू हैं और इसके जस्ट बाद आपको पोस्टमैन, एमटीएस और मेल गार्ड की भर्तियों के ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखने को मिलेंगे जो कि ऑलरेडी जारी कर दिए गए हैं। अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और आगे आने वाली वीडियो की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करें। चलिए चलते हैं आज के अपने मेन टॉपिक और Official Website पर।
दोस्तों, आपको आवेदन करने का, Notification डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और आप लोग जहां पे कमेंट करते हैं फर्स्ट कमेंट के अंदर पिन कर दूंगा, तो क्लिक करके इस पेज पे आ सकते हैं। यहां पे आने के बाद देख सकते हैं सरकारी एग्जाम डॉट को डॉट कॉम की Official Website के ऊपर है, जहां पे आपको Dak Vibhag Bharti 2023 की कंप्लीट जानकारी मिलेगी। Dak Vibhag Bharti 2023 सप्लाई ऑनलाइन फॉर अंठानवे हज़ार तिरासी पोस्टमैन, मेल गार्ड और एमटीएस पोस्ट वैकेंसी के लिए आपको आवेदन करना होगा। जब आप लोग यहां से नीचे आएंगे तो देख पाएंगे डिपार्टमेंट India Post Office है, जहां पे आपको पोस्टमैन, मेल गार्ड और एमटीएस की भर्तियां मिलेंगी। अंठानवे हज़ार तिरासी पोस्टें हैं। स्टार्टिंग डेट अभी नोटिफाई सून है और यहाँ पे लास्ट डेट आपका तीस दिनों का समय मिलेगा। स्टार्टिंग डेट से लेकर ऑनलाइन तरीके से आपको आवेदन करना होगा। एजुकेशन की बात करें तो यहाँ पे पहले आप लोग वैकेंसी डिस्ट्रीब्यूशन देखिए। यहाँ पे पोस्टमैन की वैकेंसी है, मेल गार्ड की पोस्टें हैं और साथ में यहाँ पे एमटीएस की वैकेंसी है। इनके लिए आपको आवेदन करना है। सर्कल्स के नेम है और इसके सामने आपको कंप्लीट वैकेंसियाँ मिलेंगी। आप लोग स्क्रॉल करके चेकआउट कर सकते हैं। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी। दसवीं और बारहवीं पास कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं, जहाँ पे आपका एज जो है तो अठारह से सत्ताईस साल के बीच में होना चाहिए। आपका जो सिलेक्शन है यहाँ पे क्लियर किया गया कि एग्ज़ाम और मेरिट के बेस पे होगा। जैसे ही Notification में आता है कुछ भी आपको जानकारी मिल जाएगी। वेतन आपको इस बार काफ़ी अच्छा मिलेगा, जो कि इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ रुपये का रहेगा। साथ में एप्लीकेशन फ़ीस पुरानी है, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस का सौ रुपये, एस सी एस टी पी एच और महिलाओं का बिल्कुल फ्री। Then बात करते हैं इंपॉर्टेंट लिंक के बारे में। तो यहाँ से जब आप लोग नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन का और डाउनलोड Notification Official Website का लिंक मिलेगा। आप लोग ड्राफ्ट नोटिस डाउनलोड करिए और जानकारी देखिए। जैसे ही नया Notification आता है आवेदन करने का आपको जानकारी मिल जाएगी। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।